Hello friends, I am SHANKY Shekhawat, faculty in CIITM, Jaipur, Rajasthan. Today we are uh, discuss about uh, WBS. What is WBS? That is uh, work breakdown structure. इसमें क्या होता है कि हम क्या करते हैं कि हम कॉम्प्लेक्स जो टास्क होते हैं, प्रोजेक्ट का जो कॉम्प्लेक्स टास्क होते हैं, उनको क्या है एक सिंपलर टास्क में क्या करते हैं, डिवाइड कर देते हैं। फिर फर्दर जो टास्क होते हैं उनको सब डिवाइडेड कर लेते हैं ताकि जो टास्क है वो सिंपलर हो जाए, इजी हो जाए प्रोसेस करने के लिए। तो मेनली क्या होगा, dividing complex project to simpler and manageable task in the process identify as work breakdown structure. Usually ये क्यों यूज़ आता है? मेनली uh, ये प्रोजेक्ट मैनेजर्स यूज़ करते हैं दिस मेथड को। बेसिकली जब कॉम्प्लेक्स प्रोजेक्ट्स होते हैं, लार्ज प्रोजेक्ट्स होते हैं, उनकी एक्टिविटी को हम लोग क्या करते हैं, ब्रेक डाउन कर देते हैं ताकि क्या है उसके टास्क को डिफरेंट डिफरेंट जो uh, क्या कहते हैं डेवलपर्स होते हैं या फिर इन्वॉल्व्स होते हैं जो प्रोजेक्ट्स को बनाने के लिए एम्प्लॉयज़ या पीपल्स, उनको असाइन कर दिया जाता है, हर एक एक्टिविटी को, टास्क को असाइन कर दिया जाता है, जिससे क्या है वो ईजी उस चीज़ को कर पाते हैं। ठीक है, और एक चीज़ और होता है कि इससे क्या है हमें पता चल जाता है कि कौन से पार्ट में, कौन से टास्क में या कौन सी एक्टिविटी में कितना ज़्यादा टाइम लग रहा है और कितनी ज़्यादा कॉस्ट लग रही है। तो मेनली जो वर्क ब्रेकडाउन Structure है वो क्या है, इससे हम क्या कर सकते हैं, एस्टिमेट लगा सकते हैं एक कॉस्ट का और एज वेल एज टाइम का कि कौन सा आपका टास्क और एक्टिविटी कितना टाइम ले रही है और कितना उसमें कॉस्ट आ रहा है। आगे अब ब्रेकडाउन Structure एलिमेंट में भी जो ब्रेकडाउन Structure होता है वो एक प्रोडक्ट भी हो सकता है, डाटा भी हो सकता है, सर्विस भी हो सकती है और एनी कॉम्बिनेशन। मतलब हम कोई प्रोडक्ट बनाने जा रहे हैं, मान लो कोई कपड़ा बनाने जा रहे हैं, उसके लिए सबसे पहले हमें क्या हो, रॉ मटेरियल चाहिए होगा। तो रॉ मटेरियल क्या होगा, क्लोथ कहाँ से आएगा, उसके लिए टेलर कौन सा हायर करेंगे, कौन सी मशीन लेंगे, कहाँ से कपड़ा लेंगे, और कौन सा डिज़ाइन डालेंगे उस सूट में या जो अपन बनाना चाहते हैं। तो ये सारी चीज़ें क्या है, एक एक्टिविटी है एक प्रोडक्ट को बनाने के लिए। तो सब एक्टिविटीज़ में क्या करेंगे, उसको पहले टास्क को डिवाइड कर देंगे ताकि क्या है वो ईजी हो जाए कि कहाँ से कपड़ा लेंगे। जब ये चीज़ें हो जाती हैं तब सेकंड प्रोसेस क्या होगा हमारा कि कौन इस एक्टिविटी में इन्वॉल्व होगा, मतलब कौन इस प्रोडक्ट को बनाएगा। तो देखिए, a work breakdown structure element may be a product data और सर्विसेज और any combination. A work breakdown structure also provide the necessary framework for detailed cost estimating and control along with providing guidance for schedule development and control.
To construct a W B S project manager or subject matter expert first identify the main function deliverable and break down uh, break down into task, sub task and further into sub task. हम लोग क्या करते हैं, पहले एक प्रोजेक्ट डिफाइन कर लेते हैं, कौन सा प्रोजेक्ट हमें बनाना है, उसकी एक्टिविटीज़ कौन कौन सी होंगी। जैसे फॉर एग्जांपल मुझे एक घर बनाना है तो उसके लिए मुझे बेसिकली कंस्ट्रक्शन के लिए मटेरियल चाहिए होगा, वायरिंग करवाऊँगी घर के लिए, रूफिंग का काम चलेगा और फ्लोर का काम चलेगा। तो इस तरह से काफ़ी सारी एक्टिविटीज़ है। किसको क्या क्या टाइम देना है, क्या क्या शेड्यूल करना है, किस टाइम पे क्या क्या चीज़ होनी चाहिए, किसके लिए क्या क्या कॉस्ट में डिफाइन करूँगी, ये सारी चीज़ें हम क्या करते हैं वर्क BreakDown Structure के अंदर। वर्क BreakDown Structure के अंदर जब हम इसको डिफाइन कर लेते हैं तो इस तरह से हम एक्टिविटी को क्या कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं, मतलब एज वेल एज टाइम को और कॉस्ट को। आगे देखिए, the work package is list The work package is a list of task or to do list to produce a specific or particular unit of work. इसमें क्या करते हैं, सबसे पहले हम लोग डिफाइन कर लेते हैं एक्चुअल में उस प्रोजेक्ट में होगा क्या, उसकी लिस्ट बना लेते हैं ताकि हम कैसे उस एक्टिविटीज़ को कैसे डिवाइड कर सकते हैं। वर्क पैकेजेस क्या होंगे, deliverable at the lowest level of the W B S S Uh, WBS when that deliverable may be assigned to another project manager to plan and execute it. Work plan क्या होते हैं कि कितने रिसोर्सेज उस एक्टिविटीज़ में लगेंगे ताकि क्या है उसको किसी और को क्या हम कर सकें, असाइन कर सकें कि नंबर ऑफ टास्क है, कौन सी टास्क को किसको असाइन करना है, ये सारी चीज़ें हम क्या करते हैं वर्क पैकेज के अंदर डिफाइन करते हैं। आगे देखिए कैसे हेल्प करता है मैनेजर को एवेल्यूएशन, ये एवेल्यूएट करने के लिए कॉस्ट क्या आएगी इस प्रोजेक्ट की, टाइम कितना लगेगा, किसकी क्या क्या परफॉर्मेंस है, ये चीज़ें क्या क्या एवेल्यूएट करने के लिए यूज़ आता है। ठीक है, ये इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराता है एक ऑर्गेनाइजेशन को कि एक्चुअल में कितना काम हो गया और कितना रह गया। और क्या कराता है कि वर्क BreakDown Structure क्या है, असाइन करता है प्रोजेक्ट की रिस्पॉन्सिबिलिटी को टू ऑर्गेनाइजेश ऑर्गेनाइजेशनल यूनिट्स, मतलब डिफरेंट डिफरेंट यूज़र को कौन सा टास्क दिया गया है, कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है और उसके लिए क्या शेड्यूल किया गया है, इसके बारे में क्या करता है, डिफाइन करता है। ये हेल्प करता है मैनेजर को प्लान करने में, शेड्यूल करने में, बजटिंग में हेल्प करता है। प्लानिंग कैसे करता है कि कौन सा अब प्लानिंग की जाए ताकि अपना जो टास्क है with in time with in with in cost क्या हो, कंप्लीट हो जाए, और कौन सा टाइम रखा जाए, कौन सा शेड्यूल रखा जाए, किस एक्टिविटी को कौन सा टाइम देना है, क्या नहीं देना, ये सारी चीज़ें हम क्या कर सकते हैं वर्क BreakDown Structure के अंदर डिफाइन कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट जो पॉइंट है, define communication channel and assist in coordinating the various project elements.
इसमें क्या होगा कि कम्युनिकेशन चैनल्स को हम डिफाइन कर सकते हैं कि कौन सा एक्टिविटी, कौन सी एक्टिविटी को किसको हम एज ए प्रोजेक्ट किसको असाइन करेंगे। लाइक अ बाइक जैसे कुछ पार्ट्स उसके हैं, मैन्युफैक्चरिंग नहीं हो रही है हमारी फैक्ट्री में, तो हम लोग उसको क्या करेंगे, किसी एज ए प्रोजेक्ट बना के किसी और कंपनी को दे देंगे ताकि वो अपना काम कर सके। ऐसे कम्युनिकेशन चैनल्स क्या होंगे, बढ़ जाएँगे आपके। और इस तरह से कोऑर्डिनेशन कैसे बिठाएँगे कि वो ईजिली जो प्रोजेक्ट्स के एलिमेंट्स हैं ईजिली क्या है प्रोसेस हो पाए। आगे देखिए प्रोसेस क्या होगा, लेवल्स क्या होंगे, possible levels of work breakdown structure. इसमें क्या करेंगे, प्रोजेक्ट्स होगा, उसके सब पार्ट्स सब मॉड्यूल्स में डिवाइड करेंगे, सब प्रोजेक्ट्स होंगे, कौन कौन से रिसोर्सेज लगेंगे, डिलीवरेबल्स, सब डिलीवरेबल्स, रिसोर्सेज के अंदर कौन से रिसोर्सेज होंगे और वर्क पैकेजेस कौन कौन सी टू do list होंगी, कौन से वर्क यूनिट होंगे जो अपन डिसाइड करेंगे। यहाँ पे मैंने एक एग्जांपल लिया गया, लिया है, हॉलीडे एग्जांपल। फॉर एग्जांपल आपको कहीं घूमने जाना है हॉलीडे हॉलीडेज़ में, तो आप सबसे पहले क्या करेंगे, ट्रैवलिंग के लिए कहाँ जाना है आपको पहले ये डिसाइड करेंगे। उसके बाद ट्रैवलिंग कैसे करनी है, आपको बाहर जाना है तो उसके लिए ट्रैवलिंग डॉक्यूमेंट्स रखेंगे आप लोग, पासपोर्ट रखेंगे, उसकी टिकट्स रखेंगे और इंश्योरेंस करवाएँगे अपना, ठीक है। बेसिकली अगर मान लो कुछ हो जाता है मिस हैपनिंग, ठीक है। और उसके बाद क्या करेंगे, जहाँ पे जाना है कहाँ पे रुकेंगे आप स्टे, तो बेसिकली आप देखेंगे होटल कौन सा है, बुकिंग करवाएँगे उसके लिए, चूज़ करेंगे कौन सा रिजॉर्ट आप चूज़ करते हैं, ब्रोशर्स हैं कौन कौन से, तो उसको कैसे यूज़ करेंगे, कंफर्म करेंगे कि बुकिंग आपकी एक्चुअल में हुई या नहीं हुई। जो लास्ट टारगेट रहता है कि आपका कि एक्चुअल में घर में आ, हम सब जा रहे हैं तो घर में किसको छोड़ के जाएं, या अपने नेबर्स को छोड़ के जाएं, या हमारा पेट है वो उससे क्या होगा घर की घर को संभाल पाएगा, या फिर ये हो सक हो, हो पाता है कि मान लो कि कोई बुज़ुर्ग है आपके घर में, ग्रैंडसन ग्रैंडसन ग्रैंड डॉटर या फिर ग्रैंड मदर, ये सब हो तो वो रुक जाए। तो ऐसे करके आप क्या करते हैं, प्लानिंग करते हैं एक्चुअल में टास्क की। मतलब तो ये एग्जांपल था वर्क ब्रेकडाउन Structure का, हॉलीडे का। आगे देखिए कुछ रूल्स हैं जो फॉलो करते हैं जब डब्ल्यू बी एस अपन डिफाइन करते हैं, कंस्ट्रक्ट करते हैं। बेसिकली ये टू रूल्स हैं, टू वीक रूल्स हैं। कोई भी जो वर्क है उसको क्या है अपन जो ब्रेक डाउन करेंगे, डिवाइड करेंगे सब सब पार्ट्स में या सब मॉड्यूल्स में, वो क्या है टू वीक्स से कम नहीं होना चाहिए, मतलब दो हफ्ते से फोर्टीन डेज से कम नहीं होना चाहिए। इतना होना चाहिए कि आप इस एक एक्टिविटी को फोर्टीन डेज एटलीस्ट चलाएं। आगे एट बाई एटी रूल्स, कोई भी आ, आ, उसके बाद कोई भी वर्क है जो डब्ल्यू बी एस जो अपने डिवाइड किया है, कम से कम एट आवर्स का होना चाहिए पर डे के अकॉर्डिंग, और कोई प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने के लिए मिनिमम एटी आवर्स तो होने ही चाहिए। ये सारी चीज़ें बताता है। Thank you.